क्योंकि बिना इवियम के हटाए यहां पर फ्री फेर एंड ट्रांस्परेंट अलक्शन नहीं हो सकता और इवियम नहीं हटेगी तो कोई कुछ भी कर लिए बीजेपी को आप नहीं हटा सकते हैं बहुत इस पर स्यासारी चेहें पर हम अपनी तार्य तरफ से पूरी कोशिश कर जाएंगे इवियम से चुनाब नहीं हो पाए इसके लिए अब हमें गाउं गाउं शहर शहर घर घर जाना पड़ेगा हम जाएंगे लोगों को जगाएंगे दिखें जो उत्तर प्रदेश के परणाम हैं वो जो जमीनी सच्चाई थी उससे दूर हैं जमीनी सच्चाई प्रणाख में था इसमें कोई शक नहीं है क्योंकि इतना ज्रैलियों में जो जनसलाब उमड़ा वो किराये का जनसलाब नहीं था वो लोग अपनी इच्छा से आये थे बदलाब के लिए आये उसमें बहुत बड़ी संक्या में बिरोजगार नौजवान थे युवा जो कित सारा जो सबकुसा चुनाव के परणाम बिलकुल उससे विपरीत हैं देखे बीजेपी जीती नहीं है और जो परणाम सामने हैं मैं पूरे विश्वास के साथ कह सकता हूँ ये चुनाव आयोग द्वारा अपनी जिम्मेदारियों को भूल कर सम्विधान के द्वारा जो उन्ह भीमानी के साथ जो हैं इस भाजपा की सरकार उन्होंने बरवाई है उत्तर प्रिदेश में उसके कई उधारन आपको देख जाएंगे जिनसे आप ये आकिलन कर सकते हैं और ये वो सारी चीजे हैं जो इस बात को सपस्ट करती हैं कि चुनाव आयोग न तो निस्पक्च रह और नहीं चुनाव आयोग ने साफ सुत्रा और पारदर सी चुनाव कराया जैसे आप देखेंगे कि हर बूत पर पचास से लेके सो और कहीं कहीं तो थोड़ा ज़्याद है और अगर आप देखें तो इधर हातरस इगलास की तरफ इगलास वो विधान सबाएं जिसमें बाक और बाकी हर जिगे से जो रिपोर्ट आ रही हैं वोट काटे गए और वोट भी किसके काटे गए हैं यादब समाज के काटे गए हैं मुस्लिफ समाज के काटे गए हैं और इधर पच्छ में उत्तर प्रदेश में जाटों के काटे गए हैं इस सिति में जब इतने इतने वोटर थे जिनके वोट कटे गए उससे आप लगा लिजे कि एक ही consistency में साड़े 300 से 400 के लगबग बूत होते हैं और उससाब से लगा लिजे अगर 50 वी वोट कटे तो कम से कम 20 से 25 जार वोटे एक consistency में साफ हो गई तो एक consistency में आप अपने विरोध में पढ़ने वाली करना था अगर नहीं हुआ तो इसका मतलब है चुनावाएग उसमें सामिल है बहुत सीधी सी बात है और इसके बाद में जो आप चीजें देख रहे हैं आपने भी देखी EVM मशीने किस तरह से खराब थी EVM मशीने किस तरह से गाड़ियों में मिली हैं ट्रकों कमिशनर रहे हैं उन्होंने कहा कि जो कोई भी EVM है चार ट्रेनिंग के लिए हो कोई भी वो स्ट्रोंग रूम में होती हैं और स्ट्रोंग रूम में से कभी भी बाहर निकाली जाती हैं EVM तो बाकायदा जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं जो एजेंट हैं उनको बता के आप निकालेंगे अगर ये सब कुछ हो रहा है और आप उसके जवाब नहीं दे पा रहे हैं तो स्वाब भी कहेगी ये संदी के गेर में आगी ये वो सारी की सारी चीज़ें जो होई हैं इस इतनी धीमी हो गई है तो उसको देखके वो लगता है कि मानिया अखले शादव जी ने जो दो-तिन दिन पहले एक प्रस कारी थी और उसमें ये कहा था कि चीप सेक्टिज ने सभी कलेक्टर्स को जिला कलेक्टर्स ये कहा है कि बाई जहां भी बीजेपी हारने की सिती में हो वहां पर क्वाउंटिंग को धीमा करके और उसको लंबा कीजिए आगे तक लेके जाईए और उसके बाद में जैसे होगा करेंगे ये जो सारी चीज़ें हैं ये इस बात को इंगित करती हैं कि निश्चित रुप से गड़बड़ी है और चुनावायोग इसमें शामिल है इस तरह इसे इनको प्रोग्रामिंग की जा सकती है कैसे इनको मैनेज किया जा सकता है वो चीज़ें भी दिखाएं चार-चार बार राश्च्पति को गया पन दिया उसके बाद हमने इस चुनाव से पहले उत्तरप्रदेश चुनाव से पहले पांच राज्यों को चुनाव 8-9 करोड मद्दाता भी अगर सिगनेचर करके हमें दे देते हैं तो हम मानिय सुप्रिम कोट में जाके इस बात के लिए लड़ाएं कि इतने लोग नहीं चाहते कि इवियम से चुनाव हो यह चाहते हैं बैलिट पेपर से चुनाव हो तो क्यों ने बैलिट पेपर से चुना यह चाहते हैं लगातार हम इस बात को बता रहे हैं सभी जो पार्टियाज हैं उन सभी पार्टियों को यह समझना पड़ेगा कि वाकई में इवियम के इगड़बड़ी जैसे देखिए मैं आपको बहुत सिंपल से बताता हूं मैं बार बार पार दाशिता की जो बात कर रह है कि जब मशीने वहां से आती हैं फैक्टरी से आती हैं फैक्टरी से आने के बाद में बनके आने के बाद में जब स्ट्रॉंग रूम में रखी जाती हैं वहीं से वो सारी डिटेल उनको रखनी चाहिए और इसके बाद जब फस लेविल चेकिंग होती है यानि कि जिस जाती है अलग- यह-चीजह को नहीं तो मैंने बार-बार बताई है उसमें होता है कि स्टेट कि स्राज्य में है और दूसरे नंबर पर होता है उसमें कि क्या है चुनाब लोगसभा है विदान वो लिखा होता है तीसरा होता है उसमें district कौन सा है जिला का नाम लिखा होता है चौते नंबर पर होता है जो C यानि controlling unit oblique B ballot unit यानि जिसमें बटन दवाते हैं oblique VB pet ये जो चीजें इनका नंबर लिखा होता है और उसके बाद में उसके आगे होता district serial number जो उस particular boot का number होता है जिसको वो डालते हैं RO डालते हैं और उसके नीचे होता है जो left side में होता है जो engineer है उसके signature होता है राइट side में जहां district serial number है उसके नीचे होते हैं RO के signature और फिर नीचे लिखा होता है कि FLC कब की गई वो सारी चीजें ये information बाकायदा एक certificate के माध्यम से election commission को जो presiding officer है उसके माध्यम से हर party के agent को देनी चाहिए कि यहां पर इस्तामाल होने वाली machine ये है इसका number ये है ये RO है RO के signature है इसका ये district serial number है वो सारी चीजें देनी चाहिए लेकिन दी जाती है नहीं केवल certificate ये दिया जाता है यहां पर इतनी वोटें थी इन में से इतनी पड़ी है ये certificate दिया जाता है वो number जो होता है उस number को देना बहुत जरूरी है लेकिन और फिर उसके बाद में वो number जब होते है जो पीछे ये जानकारी है और इसका लाबा एक जो वो होती है हलके गुलाबी रंग की जो है वो seal होती है और वो seal बिलकुल वो भी unique होती है उस seal को देखा जाना चीए कि वो seal कहीं से कटी फटी टूटी तो नहीं है अगर है तो इसका मतलब कहीं करना कोई छिड़ चाड़ कोई ने कोई गड़ बड़ी है वो चीजें देखे जानी चीए और जिस समय counting हो तो जो controlling unit है जिसमें वो टिकटी होती है वो लाके वो उसके दम से यह information थी और यह जो machine हम लेका हैं यह वो machine है आप चेक कर लिजीए इस पर कहीं ऐसा नहीं होता हम भी counting में रहे हैं कहीं ऐसा नहीं होता कहीं नहीं दिखाया जाता बस केवल उपर की एक seal दिखाया जाती है box में सब निकालने के लिए controlling machine को वो दिखाया जाती है वो ठी manipulation होती है machine बद्री जाती है ना तो वो जो उसमें जो polling agent होते हैं ना उनको ही जानकारी है ना वो इन सारी चीज़ों को note करते हैं नहीं counting agent को जानकारी है बस यह आए कि यहां दिखा लिए हां सब यह बक्से में से निकाली ठीक है गिंती शुरू हो जाती है बद्री गई है क् से हुआ कुछ जानकारी नहीं है यह जिम्मेदारी चुनाव आयोग ने नहीं निभाई अब जो बाकी सारी विपक्षी पार्टियां है चाहे समाजवादी पार्टी हो समाजवादी पार्टी घटमंदन में जो शामिल है और भी जो पार्टियां है उन सब को यह देखना प हुआ है और वो परणाम निश्चित रुप से देश के लिए सुखद नहीं होगा देश के लिए हितकारी नहीं होगा तो सबकों मिलके बैटके मिलके साथ चलना होगा रणनीती बनानी होगी इन सारी सवालों को देखकर उसी साथ से काम करना होगा अगर कर पाएंगे तो आगे इस सारी चीज़ को रोक पाएंगे नहीं कर पाएंगे तो फिर तो जो होना है आप जानते ही यह तरह हम अपनी तार्फ से पूरी कोशिश करेंगे एवियं से चुनाब नहीं हो पाएगे इसके लिए अब हमें गाओं गाओं शेहर घरगR जाना पड़ेगा हम जाएँगे लोगों को जगाएंगे सिगनेचर कैमपेन भी चलाएँगे और भी जो रास्ता हो सकता वो करेंगे लोगों को अंदोलन के लिए तियार करेंगे, साथ देंगे तो बच जाएगा, इवियम हट जाएगी, साथ नहीं देंगे, तो उसका कोई इलाज नहीं है मैं उसको यविशे में तो फिर कुछ कहीं नहीं सकता हाँ इतना जरू कर सकता हूं अगर बीजेपी को आपको हटाना है तो आपको इवियम को उससे पहले हटाना पड़ेगा इवियम हटेगी बैलेट पेपर से चुनाब होगा और चुनाब भी एक ही दिन में चीए और तीन गंटे बाद उसकी काउंटिंग शुरू हो जानी चाहिए यह सब कुछ करना पड़ेगा ऐसा होगा तभी आप बचा पाएंगे देश को नहीं तो नहीं कुछ बचेगा हम कोशिश करेंगे लोग साथ देंगे तो बहुत अच्छा है साथ नहीं देंगे तो आके लवेगेगेगे